गुरमार्णीग, गुरमार्णीग, स्टुेवेंट्ट्स, मैंसेल नाराश्ञ, अस्सिस्टेंट्ड प्रफेसर फिंग्लिश इन कृष्णा कामज जुकेशन अरलिए Students, we all know personality plays a vital role in the success of man. Students, सानु साबनों ही बताएं कि personality जिन्दगी विच बहुत ही बड़ा रोल नवां दिये. साज आसी गल करांगी कि personality हुंदी की है. What is personality? Students, आसी मुष्टरी सुने है कि एक चंगा हेरस्टेल, चंगी ड्रेसिंग सैंस, जा लिविंग हाई स्टेंडर्ड ऐना चीज़ जानूं ही एक का personality मान लेया जान्द है. But sorry students, एक personality नहीं है. Personality हुंदी है तहाड़ा इंडिविज्विज्वाल्टी है. How you are behaving with your family. How you are leading your life in the society. What is the goal of your life? तहाड़ी जिन्दगी ता मकसद किया, पर्पज किया तहाड़ा. तहाड़ी statements, तहाड़ी notions, तहाड़ी views की नहीं है जिन्दगी ले. ए सारा कुश तहाड़ी personality है. ता students, personality नहीं सिर्फ बारी चंगी लुक ही मान लेना, एक अलता है. पर students, तहाड़ी inner growth, प्लस तहाड़ी outlook, दोना नूं मलाके ही personality बन दिया है. ता students, देखो, personality development is the process of reflecting on your skills and qualities. अपने skills नूं, अपने हुनर नूं, ते अपने गुणा नूं कमांड करना लेना, उनना ते गांट्रोल करना ही personality है. Considering how they relate to your goals in life, तुसी अपने जिन्दगी वीच इनना skills देनाल, इनना qualities देनाल, कि में अपने गोल नूं हासल कर दें. And identifying ways to build the strength, जो need to succeed. ते यही personality है, जिरी तहाड जिन्दगी वीच साफलता नूं पाउनली, शक्ती दी लोड़ हो दी है, ओ यह personality जो तहाड डिवेल्प हो जन्दी है, ओदों ही ओ स्टेंथ मिल दी है, जिन्दगी वीच साफलता देनी. Engaging in the lifelong process of personal growth can pay dividends in your life, your family, your relationships, and in your professional development. Think about childhood development as an analogy, तो जदों आसी एक बच्ची होने है, तो कि में साथी development हों दी है, ओ देखो. As an infant grows from a toddler to a preschooler, तो सानों तो पहला थे एक toddler होने है, तरती ते रिंगन वाले कीड़े दी तरह होने है, और फिर preschooler आ जनने है, इन्टी चार्ड होने है, जदों आसी बच्ची परदी वीच होने है, तो school वीच जनने है, and then adolescence, फिर आसी कशोर वास्ता वीच जनने है, जदों क है, धी acquired crucial skills like walking, talking, fine motor skills, reading and countless others, ता एक शुकर अवास्ता वीच आसी लोग कांदी वीच बिचरना, लोग काना, गल करना, साड़ा पढ़ना, बोलना, इस सारा कुछ सिख दिया, बाली भी में finished with a dramatic physical growth of childhood, जदों को childhood तो अडोलोशेंट दे वीच एक कोदा मानने है, ता साड़े एक dramatic physical growth हुं दिया, एकदम change हां दिया, बोडी दिया, साड़ी बोडी ट्रांस्फोर्म हुं दिया, ता स्टुमेंट्स की हुं दिया, उस में इसनो storm age भी कह सकते है, तफानी वस्ता हुं दिया, we must continue to learn the more soft skills we need for success in the adult world, तक जदों आसी adult world दे वीच आन्या, ओ डोलोशेंट समय उसनों पार कर दें आसी, उस तो बाद आसी एक adult world दे वीच अंटर करना है, जदों आसी एक mature वस्ता दे वीच आन्या, तो उस विच जान तो पहला साड़े को बहुत सारी गुणा दा हुना बहुत जुरूरी है, तहां ऐसी तरह स्टुमेंट्स की है, देखो तुसी हु देवी बहुत जुरूरी है, तहां करके ही तहाँ डेली प्रसेनल्टी डेवल्प्मेंट कोर्स स्टार्ट कीता गया, क्योंकि हुन तुसी अड़ाट वार्ड दे वीच एंटर करना है, तहां ओस अड़ाट वार्ड दे वीच जानत पहलना साड़े को बहुत सारी होने हैं ज करियर नो लेकर, अपने मक्सेट नो लेकर जंदगी नो प्लान करनी है, लिसनिंग अट ओफिस एंट होम करें सुननने हैं कर रादी वी करदी भी गल सुननियां, ओफिस जी भी गल सुननियां, फाइंड आ सेंज आउफ इन्र काम, अजयर अंदर अचे अन्दर शांती है ज सो मच मोव कई वर जैन्दगी देविच आजहे देनान देया है जो दो साथे को स्टुएंट्स की हुन देगा कंट्रॉल नहीं हुन दा तिप कार देविच भी आफिस देविच भी थोड़ा बहुता मानम अटाब चलता है तो तो थे इनर काम के में लगयान है अंदरों शांती के में बना के रखे हैं काम डाउन के में हुना है ओस किल्ज साथे अंदर सिक्णियां बहुत जुरूरी है नहीं तो स्ट्वेंट्स परस्नेल्टी डिवेल्पमेंट होना सी किया आख सकते हैं के इक अडाल्ट वार्ड देविच भी चनली साटे अंदर सेंट्शी था था थी शाशन दा होना बहुत जुरूरी है जेकर एक समा देविच चंगे नागरिक बन के आसी उबना जाने है तस वेंट्स एसी परस्नेल्टी डिवल्कमेंट